Hello, good morning. Last video में हम क्या कर रहे थे, फिर से चलेंगे हम W3Schools के ऊपर और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL Functions हम कर रहे हैं। MySQL Functions में अभी हम कर रहे हैं MySQL String Functions और MySQL String Function cover करते करते हम पहुंच चुके हैं you case function तक। आज हमें करना है UPPER Function. क्या है UPPER Function, इसको डिटेल में देखते हैं। ये हमारा upper function MySQL string functions का बिल्कुल इसी W3Schools में लास्ट फंक्शन है, ठीक है। इसको कवर करते हैं और हम MySQL string functions को कंप्लीट करते हैं आज, ठीक है। MySQL upper function क्या है एक बार इसको देखते हैं, क्या बोलता है डेफिनेशन। डेफिनेशन देखते हैं इसकी अच्छे से। The upper function converts a string to a upper case. बिल्कुल जस्ट हमने लास्ट जो फंक्शन देखा बिल्कुल सेम तरीके से काम करेगा। क्या करेगा, कोई भी स्ट्रिंग है उसको अपर केस में कन्वर्ट करेगा। अपर केस और you case बिल्कुल सेम है। मेरा अपर केस वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही है कि आपको फंक्शंस पता होना चाहिए, कौन सा फंक्शन बिल्कुल सिमिलर तरीके से काम कर रहा है। आपको ये चीजें रटने की जरूरत नहीं है, बार बार प्रैक्टिस करोगे तो ये चीजें दिमाग में हो जाएंगी, ठीक है। और एक चीज ये है कि कोई भी फंक्शन हो सकता है काम सेम कर रहा हो, लेकिन जब हम सिस्टम में उसको कॉल करते हैं तो कॉलिंग डिफरेंस हो सकता है। तो देखते हैं अपर केस की कैसे कॉलिंग है, ठीक है। सिंटेक्स देखो इसका, अपर का, अपर, ठीक है, पैरा पैरेंथेसिस स्टार्ट करेंगे और ये टेक्स्ट एज ए पैरामीटर लेगा और पैरेंथेसिस क्लोज। ये क्या है, सिंटेक्स है किसका, UPPER Function का। पैरामीटर्स वैल्यूज देखो, टेक्स्ट क्या है, एज ए पैरामीटर है, और डिस्क्रिप्शन क्या बता रहा है, रिक्वायर्ड स्ट्रिंग टू कन्वर्ट, ठीक है, जिस स्ट्रिंग को हमें कन्वर्ट करना है। तो ये अपर इस तरीके से कॉल होगा, you case, you case parenthesis लगा लगा के हम उसके अंदर स्ट्रिंग पास कर रहे थे, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं एक बार। देखो UPPER Function लगाया हमने, स्ट्रिंग एज है, उसमें पैरामीटर डाला है, जो भी यहाँ पे होगा उसको क्या करना है, अपर केस बना देगा, वो चाहे किसी भी केस में हो, ठीक है, सबको अपर केस बना देगा। अब देखो इसका example, SQL tutorial is fun, ये क्या है, हमारा अपर केस है। और एक और एग्जांपल देखते हैं जो W3Schools ने दे रखा है, upper customers, MySQL database बना रखी है W3Schools ने, और ये यहाँ से कॉल कर रहा है। मैं आपको एक बार W3Schools की कस्टमर टेबल दिखा देता हूँ, ठीक है। कस्टमर टेबल देखो जो इन्होंने बना रखी है, देखो ये कस्टमर नेम है, ये कस्टमर नेम है, इसी नेम को हमको क्या करना है, अपर केस में बनाना है, तो ये अपर केस में बना देगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पे ये सारे कस्टमर नेम को क्या बना दिया, अपर केस में बना दिया है। कस्टमर टेबल के में जितने भी कस्टमर नेम है उसको क्या कर दिया, उसके ऊपर हमने UPPER Function लगा दिया है। यही क्या था, UPPER Function.
नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे न्यूमेरिक फंक्शंस क्या होते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।